Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम CHEEKS को ड्रॉ करना सीखेंगे। लास्ट के थ्री वीडियोस के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। अगर आप चाहें तो मेरी प्लेलिस्ट में जाकर आप वहां से ट्यूटोरियल इन पार्ट्स प्लेलिस्ट में जाकर वहां पर आप सारे वीडियोस लाइन से देख सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले चीक पोर्शन को जब हम ड्रॉ करेंगे तो किसी भी पोर्शन को ड्रॉ करने से पहले हमें उस एरिया को बाउंड करना पड़ता है, भले ही वो लाइट पेंसिल से करें या डार्क पेंसिल से। यहाँ पर जो फेस की जो बाउंड्री है, जो चिन पोर्शन के पास से जो बाउंड्री ऊपर ईयर्स के पास जा रही है, उसे मैंने, क्योंकि वो डार्क है तो यहाँ चारकोल पेंसिल का मैंने यूज़ किया है। चारकोल पेंसिल यूज़ करने के बाद NOSE का, NOSE के नीचे का जो राइट साइड का एरिया आप देख रहे हैं, वहाँ पर रेफरेंस में बहुत ही लाइट शेडिंग है, तो वहाँ पर मैं टू एच पेंसिल यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि जैसा कि मैंने लास्ट वीडियोज़ में आपको बताया था कि जहाँ आपका, जहाँ कहीं पर भी आपको रेफरेंस में बिल्कुल वाइट, ब्राइट वाइट दिख रहा है, एक्चुअल में आपको वहाँ पर भी एक बेस लेयर क्रिएट करनी है। तो बेस लेयर क्रिएट करने के लिए सबसे पहले हम टू एच पेंसिल यूज़ करते हैं और वो हमने यहाँ पर यूज़ कर ली है। अभी CHEEKS के ऊपर के पोर्शन के लिए मैं इसी टू एच पेंसिल से एक बेस लेयर पूरे चीक पर क्रिएट कर रही हूँ। इसका जो पेंसिल से हम शेडिंग करते हैं, इसका डायरेक्शन सेम एक ही लाइंस में होना चाहिए, सारे स्ट्रोक्स एक ही डायरेक्शन में होने चाहिए, जिससे कि आपकी जो स्किन का टेक्सचर है वो स्मूथ आता है, इसमें स्मूथनेस आती है। तो यहाँ पर मैंने उसके बाद उसे किया है ब्लेंड। ब्लेंड करने के लिए मैंने यूज़ किया है टिश्यू पेपर। टू एच पेंसिल के बाद हम यहाँ पर यूज़ करेंगे एच बी पेंसिल, और जो हमारे डार्क एरियाज़ हैं हम वहाँ पर उसे यूज़ करेंगे, उसे लाइट एरियाज़ में बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। अभी चीक पोर्शन पर सेकेंड लेयर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर एच बी पेंसिल। चिन के नीचे से CHEEKS के ऊपर की तरफ पूरी, पूरे एरिया को हमें कवर करते हुए चलना है, क्योंकि ये एक ब्रॉड एरिया है। तो यहाँ पर आप इजीली टिश्यू का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप रेफरेंस में देख रहे हैं, कोई भी एरिया डार्क नहीं है, कहीं पर भी आ, हमें डार्क शेड की पेंसिल यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर सिर्फ हमें लाइट वैल्यूज़, लाइट टोन और मिड टोन सिर्फ उसे अचीव करना है। तो उसके लिए हम पेंसिल के ग्रेड्स को धीरे-धीरे बढ़ाएंगे। एंड आप चाहें तो एक ही पेंसिल से दो लेयर भी क्रिएट कर सकते हैं अगर आपका लाइट पोर्शन है। अब जो चिन का नीचे का हमारा पार्ट है वहाँ पर वैल्यूज़ थोड़ी सी डार्क है, तो उसके लिए यहाँ पर हम डार्क पेंसिल को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैंने टू बी, फोर बी ये पेंसिल यूज़ की है। और अगर आपका ज़्यादा पोर्शन डार्क हो जाता है तो वहाँ पर आप नॉर्मल इरेजर या नीडेबल इरेजर का यूज़ करके वैल्यूज़ को थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं। मैं जनरली नीडेबल इरेजर को कम यूज़ करती हूँ, नॉर्मल इरेजर ही यूज़ करती हूँ, और मोनो इरेजर तो सभी की फेवरेट होती है।
अभी जो फेस का पोर्शन है वो हमारा ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। बाकी जो फिनिश वर्क है, फिनिशिंग के लिए थोड़ी सी कुछ शेडोज़ या कुछ शेड्स बचे हुए हैं, तो उन्हें हम बाद में नेक्स्ट एरिया को कवर करने के बाद कंप्लीट करेंगे। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।